Hey kids, welcome to Kideasyzone. मैं हूं चुन्नी और आपको सुनाने वाली हूँ प्यारी सी कहानी। एक समय की बात है, एक बहुत ही प्यारा सा गांव हुआ करता था। उस गांव में रामलाल नाम का एक व्यापारी रहता था। उसका नमक का व्यापार था। नमक का व्यापार चलाने के लिए गधे की पीठ पर वो नमक को लाद कर एक जगह से दूसरे स्थान पर भेजा करता था। लेकिन जो रामलाल का जो गधा था वो बहुत ही ज़्यादा आलसी था। वह कोई भी काम करना नहीं चाहता था। उसे नमक की बोरियां हमेशा भारी ही लगती थी, इसीलिए वो काम ना करने के हमेशा कोई ना कोई बहाना ढूंढा करता था। एक समय की बात है, जब रामलाल गधे के ऊपर नमक की बोरियां लाद रहा था तो उसे बहुत ही ज़्यादा भारी लगी। वैसे भी वो बहुत ज़्यादा आलसी था। एक दिन जब वो नमक की बोरी लेकर वो पुल पार कर रहा था तो अचानक से उसका पैर फिसलने के कारण वो पुल के नीचे पानी में गिर जाता है। जब वो उठ के खड़ा होता है तो उसे बोरियां कुछ हल्की नज़र आती हैं। वो सोचता है कि नमक की बोरियां हल्की कैसे हो गई। तब उसे ध्यान आता है कि अच्छा, तो नमक इस पानी में घुलने के कारण मेरा जो बोरा है वो बहुत ही ज़्यादा हल्का हो गया है। अब वो हल्के बोरे को लेकर वो चलने लगा। फिर अगले दिन जब रामलाल ने फिर से उस नमक के बोरे को उसके ऊपर लादा, तब उसने वही तरकीब को फिर से अपनाने का सोचा। अब नमक की बोरी लेकर वो चलने लगा, लेकिन चलते चलते जब उसे फिर से पुल पार करना था तो वो जानबूझकर इस बार नदी में गिर गया ताकि नमक पानी में घुल जाए और उसका बोरा फिर से हल्का हो जाए। फिर से उसने वही तरकीब को अपनाया और जब वो बाहर आया नदी से तो उसका बोरा फिर से हल्का था। फिर वो नमक की बोरी लेकर चलने लगा। ऐसा करने से उसने 2-3 बार किया। तब रामलाल ने सोचा कहीं मेरा गधा जानबूझकर तो ऐसे नहीं कर रहा। फिर उसने एक तरकीब निकाली। उसने गधे की बोरी में नमक की बजाय रुई को भर दिया। अब रुई को भर तो दिया, लेकिन अब घोड़े ने सोचा कि ये इतना हल्का क्यों है, चलो कोई बात नहीं, इसे और हल्का बनाया जाए। वो बोरे को लेकर वहां से निकल गया। जब नदी के किनारे पहुंचा तो उसने फिर से वही तरकीब लगाई और फिसलने का नाटक करके पानी में वापस गिर गया। लेकिन इस बार तो नमक नहीं था क्योंकि उसके अंदर रुई थी और रुई पानी में जाने के बाद वो भारी हो जाती है। इस बार गधे ने सोचा कि ये इतना भारी क्यों है, ये तो पहले के मुताबिक बहुत ही ज़्यादा भारी हो चुका है। तब रामलाल वहां पर पहुंचा और गधे से बातचीत की। तब रामलाल ने बताया, क्यों गधा से ही चालाकी करने चले थे, तुमने मेरा कितना नुकसान किया।
मुझसे।
तुम रोज रोज नाटक करके पानी में गिरते और नमक घुलवाते और जिससे मेरा बहुत ही नुकसान होता। अब तुम्हें इसकी सज़ा मिलेगी। तुम्हें अगले 3 दिनों तक जितना नमक तुम ढोते थे उससे अब 2 गुना तुम और नमक ढोओगे। इसके कारण गधे को बहुत ही ज़्यादा अफसोस हुआ और उसने सोचा कि अगर मैं ये ओछी हरकत ना करता, अगर मैं अपने आलस को नहीं आगे लाता तो मुझे आज ये दिन नहीं देखना पड़ता। गधे ने अपने मालिक से माफ़ी मांगी और मालिक ने शिक्षा दी कि कभी भी आलस्य नहीं करना चाहिए। अगर कहानी आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।